काशी के Baba Vishwanath सालों से जिस बदलाव की बाट जोह रहे थे, उनके परम भक्त ने उसे साकार कर दिया. काशी की संकरी गलियों से घिरे बाबा काशी विश्वनाथ का गंगा के घाट से सीधा दर्शन हो सके, इसके लिए काशी विश्वनाथ मंदिर कॉरिडोर का भूमि पूजन और शिलान्यास कर इसकी बुनियाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद रख दी.
भोले बाबा की चिंता किसी ने की नहीं की, सबने अपने अपने की। जब महात्मा गांधी यहां आए थे तो उनके मन में भी एक पीड़ा थी कि भोले बाबा का स्थान ऐसा क्यों। उन्होंने भी बी एच यू में अपनी बात बताते समय इस पीड़ा को व्यक्त करने से रोक नहीं पाए थे। जब हम दो हज़ार चौदह में चुनाव के लिए आया था तो ऐसे ही मेरे भीतर से एक आवाज निकली थी, मैं आया नहीं हूं, मुझे बुलाया है। और आज मुझे लगता है कि जो बुलावा था वो ऐसे ही कामों के लिए था।
करीब चालीस हजार वर्ग मीटर इलाके में बन रहे इस कॉरिडोर पर छह अरब रुपए की लागत आ रही है. पीएम मोदी ने भूमि पूजन करते हुए ओम नमः शिवाय लिखी हुई शिलाओं का इस्तेमाल किया. इस मौके पर देश की तरक्की और विश्व कल्याण की कामना के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने काशी विश्वनाथ मंदिर में विशेष पूजा अनुष्ठान भी किया. इस मौके पर उत्तर प्रदेश के राज्यपाल राम नाईक और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी मौजूद थे.
ये भोले बाबा की मुक्ति का पर्व है कि ऐसे जकड़ा हुआ था हमारा बाबा, चारों तरफ दीवारों में फंसा हुआ था। ऐसा पवित्र कार्य आज इस धरती पर हो रहा है। मैं फिर एक बार योगी जी की सरकार को, क्योंकि अगर शुरू के मेरे तीन साल मुझे राज्य सरकार का सहयोग मिला होता तो शायद ये काम आज हम उद्घाटन करते होते।
पीएम मोदी की पहल पर आभार जताने और प्रसाद के तौर पर उन्हें काशी विश्वनाथ ट्रस्ट की तरफ से केसरिया दुपट्टा और रुद्राक्ष की माला भेंट की गई.
काशी के Baba Vishwanath में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कितनी गहरी आस्था है, इसकी तस्वीर साल दो हज़ार चौदह में दिख गई थी, जब बनारस से चुनाव जीतने के बाद बिना वक्त गंवाए वो Baba Vishwanath के दरबार में सिर झुकाने पहुंच गए थे. भगवान भोलेनाथ की भक्ति में प्रधानमंत्री मोदी किस तरह रमते हैं, इसकी तस्वीर दो हज़ार चौदह में दुनिया देख चुकी है. बतौर प्रधानमंत्री चार अगस्त दो हज़ार चौदह को नेपाल की पहली यात्रा के लिए पहुंचे पीएम मोदी ने विश्व प्रसिद्ध पशुपतिनाथ मंदिर में पूजा की थी. करीब पैंतालीस मिनट तक यहां प्रधानमंत्री मोदी भगवान शिव की भक्ति में रमे रहे. वो सावन के सोमवार का दिन था. इस मौके पर पीएम मोदी ने बाबा पशुपतिनाथ की रोजाना पूजा के लिए पशुपतिनाथ मंदिर ट्रस्ट को ढाई हजार किलोग्राम चंदन भी दान किया था. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पिछले साल इकतीस अगस्त को दोबारा पशुपतिनाथ मंदिर में हाजिरी लगाने पहुंचे और काठमांडू में पशुपतिनाथ धर्मशाला का उद्घाटन किया, जो भारत सरकार की तरफ से बनवाया गया था. जरा याद कीजिए दो हज़ार तेरह में अचानक आए जल प्रलय से उत्तराखंड के केदारनाथ धाम में मची तबाही को. सोलह जून दो हज़ार तेरह को यह तबाही हुई थी, जिसमें केदारनाथ धाम मंदिर जल प्रलय से सुरक्षित रहा, लेकिन पूरा इलाका तहस नहस हो गया. पीएम मोदी की भक्ति से केदारनाथ धाम की तस्वीर बदल गई, नया रास्ता बन गया, नई सुविधाएं खड़ी हुई. इससे केदारनाथ में दोबारा पर्यटकों का आना शुरू हो गया. प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोदी चार बार से ज्यादा केदारनाथ धाम की यात्रा कर चुके हैं. पिछले साल बारह फरवरी को प्रधानमंत्री मुस्लिम देश ओमान के दौरे पर गए थे. तब वक्त निकालकर उन्होंने मस्कट में भोलेनाथ के सवा सौ साल पुराने मंदिर कहे जाने वाले मोतीश्वर महादेव में पूजा अर्चना की थी. Bureau report, Zee Media.